ओम शान्ती आज 13 गस्त के अव्यक्त बापतादा के महा वाक्य हैं रिवाईज मुर्ली है 6 अपरेल 1995 की मुर्ली का सार है प्योर्टी की रुहानी परस्नलिटी की सम्रिती सरूप द्वारा माया जीत बनो प्योर्टी की रुहानी परस्नलिटी की सम्रिती सरूप द्वारा माया जीत बनो तो आज स्नेहे के सागर बापतादा चारों और के सरव स्नेही बच्चों को देख रहे हैं हर एक स्नेही बच्चों के मूरत में रुहानी परस्नलिटी की जलक देख रहे हैं बाहर के रूप में तो सधारन परस्नलिटी वाले हैं लेकिन रुहानी परस्नलिटी में सबसे नमबर वन हैं बाबा कहते दुनिया में अनेक परकार की परस्नलिटी जगाई जाती हैं शरीर की भी परस्नलिटी, कोई विशेशता की भी परस्नलिटी और कोई विशेश पुजीशन की भी परस्नलिटी लेकिन आप सबके चेहरे पर चलन में कौन सी परस्नलिटी है बाबा केते प्योर्टी की परस्नलिटी प्योर्टी ही परस्नलिटी है जितना जितना जो प्योर है उतनी उनकी परस्नलिटी ना सिर्फ दिखाई देती है लेकिन अनुभव होती है तो बाबा पूछते हैं सभी अपने रुहानी परस्नालिटी को अनुभव करते हो आप जैसी परस्नालिटी सत्युग से अब तक कोई की है सारे कलप में चक्कर लगाओ तो आप जैसी परस्नालिटी है नहीं है न तो आपको अपने रुहानी परस्नालिटी का नशा है अनाधी काल में तो परमधा में भी आप विशेश आत्माओं की परसनल्टी सबसे उंची है चाहे आत्माओं सब चमकती हुई जोती हैं लेकिन आप रुहानी परसनल्टी वाली आत्माओं की चमक अन्य सब आत्माओं से नियारी और प्यारी है तो बाबा कहते हैं अपने अनाधी काल की personality को सम्रिती में लाओ तो आई सम्रिती में, देख रहे हो बाप तादा के साथ साथ कैसे रुहानी personality में दिखाई दे रहे हैं तो बाबा कहते है अपने आपको देख सकते हो तो चले जाओ अनाधी काल में तो कितने टाइम में जा सकते हो जाने में कितना टाइम लगेगा सेकंड से कम न कि एक दिन एक घंटा चाहिए बाबा केते सैकिंड से भी कम जहां चाहो वहां पहुँच सकते हो तो अनाधी काल की अपनी परस्नेलिटी देख ली तो बाबा केते अभी अनाधी काल से आधी काल में आ जाओ आ गए या अभी चल रहे हो पहुँच गए तो अनाधी काल से आधी काल में अपनी रुहानी परस्नेलिटी देखो कितनी स्रेश्ट परस्नेलिटी है तन की भी तो मन की भी तो धन की भी और संबंद की भी सब परकार की परस्नेलिटी कितनी स्रेश्ट है तो आधी काल की personality देख रहे हो कितने सुन्दर लगते हो कितने सजे हुए हो कितने सुख, शान्ती, प्रेम, आनन्द, सरूप हो तो आधी काल में भी अपनी personality को देखो स्पष्ट दिखाई देती है या पांच हजार वर्ष हो गए तो थोड़ा स्पष्ट नहीं है बाबा पूछ रहे हैं सभी को स्पष्ट है हुश्यार हो सभी तो आधी काल भी अपना देख लिया अभी आओ मध्य काल में तो मध्य काल में भी आपकी personality क्या रही कितने विधी पूर्वक, पूजे और गाये जाते है चाहे कितने भी धर्मात्मा, महात्मा, नेताएं personality वाले गाये जाते हैं लेकिन आपके जड़ चितरों की personality के आगे उनकी personality कुछ भी नहीं है जैसे आप सब की पूजा होती है वैसे कोई महात्मा या नेता की धर्मात्मा की विधी पूर्वक पूजा होती है कभी देखी है आपके जड़ चितरों जैसे श्रिंगार किसका होता है तो बाबा कहते मद्धे काल में भी आप आत्माओं के purity की personality की विशेष्टा कितनी स्रेष्ट है तो अपना चितर देखा आपकी पूजा होती है की नहीं सिर्फ बड़े बड़ों की होती है हमारी नहीं डबल विधेश्यों के मंदिर है देखा है उसमें आपका चितर है की सुना है तो कहते हो की हाँ होंगे तो बाबा पुछते हैं समरिती में है तो मद्धे काल भी आपका अति स्रेष्ट है और लास्ट जनम में जो मर जीवा ब्रहमन जनम है उसकी personality देखो कितनी बड़ी है गायन कितना है कोई भी स्रेष्ट कार्य अब तक भी आपकी नाम धारी ब्रहमन ही करते है अभी ब्रहमन रहे नहीं है लेकिन नाम के तो ब्रहमन है न तो आपके नाम से आपकी personality के कारण वो भी स्रेष्ट गाये जाते है तो ब्रहमन जनम की personality कितनी स्रेष्ट है आदिकाल, अनादिकाल, मध्यकाल और अब अन्तकाल सारे कलप में आपकी personality सदा ही महान रही है बाबा कहते हैं लौकिक personality वालों का अगर नाम भी आता है तो कोई विशेश बुक में उन्हों का नाम आता है कि फलाने फलाने हैं लेकिन आपका नाम किस में आता है सधारन बुक में नहीं आता है शास्त्रों में आता है जो भी आदी काल से शास्त्र बने उसमें किसके चरित्र है किसका गायन है किसकी कहानिया है तो लौकिक personality वालों का गायन विशेश बुक में होता है और आपका गायन शास्त्रों में होता है और शास्त्रों को कितना रिगार्ड देते हैं बड़े विधी पूर्वक शास्तर को संभालते हैं उसको भी बड़े पूजे के रूप में देखते हैं जो सच्चे भक्त हैं वो शास्तर को विधी पूर्वक रखते भी हैं और पढ़ते भी हैं बाबा कहते ऐसे रिवाजी किताबों के माफिक नहीं रखते तो अपनी पवित्रता की परसनल्टी को सदा ही इमर्ज रूप में समरिती में रखो बाबा पूछते हैं जानते हैं या हैं तो हम ही ऐसे मर्ज नहीं समरिती सरूप में रखो जिसके बुद्धी में ये इमर्ज रूप में समरिती रहती है तो समरिती ही समर्थी का आधार है और जहां समर्थी है वहां माया आ सकती है समर्थ आत्मा के पास माया का आना असंभव है मेहनत करने की अवश्यक्ता ही नहीं है माया का काम है आना लेकिन आपका काम अभी समय परमाण भगाना नहीं है माया आई और भगाया बाबा कितने ही आपका काम है सदा माया जीत रहना तो माया जीत हो या माया को बार बार भगाने वाले हो अभी भगाना पड़ता है थोड़ा-थोड़ा वो दर्शन देने के लिए आ चाती है तो बावकत नहीं न डवल फॉर्नर्स ने माया को सदा के लिए भगा दिया या भगाते ही रहते है क्या हाल है माया सदा के लिए भाग गई अभी नहीं आएगी न कि थोड़ा-थोड़ा आए कोई हर्जा नहीं फिर भी आधा कलब की दोस्ती है फ्रेंड है न उसको ऐसे ही छोड़ देंगे बाबा कहते माया आवे ही नहीं सुनाया न कि समय समापती होने के पहले बोहत काल का माया जीत बनने का अभ्यास चाहिए अंत में नहीं हो सकेगा अगर अंत में माया जीत बनने का पुर्शार्थ भी करेंगे तो क्या हाल होगा बाब तादा तोते की कहानी सुनाते है न कि तोते को कहा नल के उपर नहीं बैठना पर नल के उपर बैठकर ही बोल रहा था तो ऐसे ही अंत काल में अगर बहुत काल का अभ्यास नहीं होगा तो मन में सोचते रहेंगे कि मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ लेकिन माया का परभाव भी होता रहेगा और कोशिश भी करेंगे मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ लेकिन होगा ही नहीं इसलिए क्या करना है? अभी से माया जीत बनने का अभ्यास करो और इसका सहज साधन है अपने रुहानी परस्नेलिटी को समरिती सरूप में रखो परस्नेलिटी वाले की निशानी क्या होती है? जो उंची परस्नेलिटी वाले होते हैं उसकी कहां भी, किसी में भी आँख नहीं जाएगी ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा करता, ये ऐसे करती मैं क्यूं नहीं करूं, मैं क्यूं नहीं कर सकती हूं या कर सकता हूं तो बावा कहते दूसरे के प्राप्ती में आँख नहीं जाएगी क्यूं? रुहानी परस्नल्टी वाला सर्व प्राप्तियों से संपन है सभाव में भी संपन, संसकार में भी संपन और संबंद संपर्क में भी संपन भरपूर वो कभी अपने प्राप्तियों के भंडार में कोई अप्राप्ति अनुभव ही नहीं करेगा क्यूं? रुहानी परस्नेलिटी के कारण वो सदा ही मन से भरपूर होने के कारण संतुष्ट रहता है आंक दूसरे की प्राप्ती में तब जाती है जब अपने में अप्राप्ती अन्भव करते हो तो बाबा पुछते हैं कोई अप्राप्ती है क्या? गीत गाते हो अप्राप्त नहीं कोई वस्तु ब्रहामनों के खजाने में ये गीत मुख से नहीं मन से गाते हो न? जो गाते हैं वो हाथ उठाओ अच्छा डबल विदेशी भी गीत गाते हो अच्छा तो आगे बाबा केते बाप दादा आज चारों और के बच्चों की प्योरिटी की परस्नेलिटी चेक कर रहे थे प्योरिटी की परिभाशा को भी अच्छी तरह से जानते हो प्योरिटी सिर्फ ब्रहम चरेवरत नहीं ब्रहम चरे वरत में तो आजकल के सरकम्स्टांस अनुसार कई अज्ञानी भी रहते हैं ज्ञान से नहीं लेकिन हालातों को देख कर कई भक्त भी रहते हैं वो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन purity को सारे दिन में चेक करो तो बावा केते पवितरता की निशानी है स्वच्चता सत्यता अगर सारे दिन में चाहे उठने में चाहे बैठने में चाहे बोलने में चाहे सेवा करने में चाहे स्थूल सेवा की या सुक्षम सेवा की लेकिन अगर विधी पुर्वक नहीं की विधी में भी अगर जरासा अंतर रहे गया तो वो भी स्वच्चता अर्थात पवित्रता नहीं व्यर्थ संकलप भी अपवित्रता है क्यों? आप सोचेंगे कि हमने पाप तो किया ही नहीं किसको दुख तो दिया ही नहीं लेकिन अगर व्यर्थ चला समय गया, संकलप गया, संतुष्टता गई तो आपके पवित्रता की फाइनल स्टेज के डिगरी में फर्क पड़ जाएगा सोला कला नहीं बन सकेंगे पंदरा कला, चोदा कला, साड़े पंदरा कला, नमबर वार हो जाएगा तो बाबा कहते हैं अपवित्रता सिरफ किसको दुख देना या पाप करम करना नहीं है लेकिन स्वयम में सत्यता, स्वच्चता, विधी पूर्वक अगर अनभव करते हो तो पवित्र हो निकल गया, बोलना नहीं था, लेकिन बोल लिया, तो इसको क्या कहेंगे? मालिक हैं, इसी लिए अमरत वेले से लेकर रात तक अपने संकलब, बोल, करम, सेवा सब को चक करो मोटे रूप से नहीं चक करो, अगर मोटे रूप से चक करेंगे, तो देखो, चंदरवन्शी को मोटी निशानी तीर कमान दिया है और सूरे वन्शी को कितनी छोटी सी मुरली दे दी है मुरली कितनी हलकी है और तीर कमान कितना मेहनत का है पहले तो निशाना लगाते रहो दूसरा वोज उठाते रहो और मुरली देखो नाचो, गाओ, हंसो, खेलो तो इसी लिए मोटे मोटे रूप से ना पुरशार्थ का रखो ना चेकिंग का रखो बाबा करते अभी महीन बुद्धी बनो क्योंकि समय समाप्त अचानक होना है बता कर नहीं होना है बाप तादा ने तो पहले ही कह दिया है कि कोई उलहना नहीं देना कि बाबा आपने बताया क्यों नहीं बाप कभी भी टाइम कॉंशिस नहीं बनाएगा अब भी पूरा डाइमंड बनना है ना ये वाईदा किया है ना डाइमंड जुबली मनानी है या डाइमंड बनना है क्या करना है बनना भी है और मनाना भी है दोनों साथ साथ करना है तो बाप तादा अगले वर्ष में चेक करेंगे वाइदा निभाया या सिर्फ मुख मिठा किया तो बाबा पूछते हैं तो कौन हो? सिर्फ बोलने वाले हो या निभाने वाले हो? अच्छा देखो टीवी में आप सब का फोटो आ रहा है फिर बदल नहीं जाना? मैं था ही नहीं, मैंने नहीं कहा था तो बाबा केते बनना तो अच्छा है ना? तो जो अच्छी बात है उसको जल्दी करना चाहिए या देरी से? जल्दी करना चाहिए ना? आगे बाबा केते सेकंड में एवर एड़ी बन सकते हो सेकंड में अवर शरीरी बन सकते हो कि युद करनी पड़ेगी कि नहीं मैं शरीर नहीं हूँ मैं शरीर नहीं हूँ बाबा केते ऐसे तो नहीं न? सोचा और हुआ सोचना और स्थित होना तो बाब दादा ने कुछ मिन्टों तक ड्रिल कराई तो बाबा कहते अच्छा लगता है ना तो सारे दिन में बीच बीच में ये अभ्यास करो कितने भी बीजी हों लेकिन बीच बीच में एक सेकंड भी अशरीरी होने का अभ्यास अवश्य करो इसके लिए कोई नहीं कह सकता मैं बीजी हूँ बाबा कहते एक सेकंड निकालना ही है अभ्यास करना ही है अगर किसी से बाते भी कर रहे हो किसके साथ कारे कर रहे हो तो उन्हों को भी एक सेकंड ये ड्रिल कराओ क्योंकि समय पर मान ये अशरीरी पन का अन्भव ये अभ्यास जिसको ज्यादा होगा, वो नंबर आगे ले लेगा, क्योंकि सुनाया कि समय समाप्त अचानक होना है, अशरीरी होने का अभ्यास होगा, तो फौरण ही समय की समाप्ती का वाइब्रेशन आएगा, इसलिए अभी से अभ्यास बढ़ाओ, ऐसे नहीं, अगले साल में डाइमंड जुबली है, तो अब नहीं करना है, पीछे करना है, बाबा कहते हैं, जितना बहुत काल एड करेंगे, उतना राज्य भागे के प्राप्ती में भी नंबर आगे लेंगे, अगर बीच बीच में ये अभ्यास करेंगे, तो स्वता ही शक्त स्थिती सहज अनुभव करेंगे, बाबा कहते, ये छोटी छोटी बातों में जो पुर्शार्थ करना पड़ता है, वो सब सहज समाप्त हो जाएगा, तो बाबा कहते, अच्छा सभी खुश राजी हैं ही या पूछना पड़ेगा, माताइं खुश हो, बहुत अच्छा, दे नहीं तो डेट का इंतजार करते रहते हैं, हमारा नंबर कब आएगा, हमारा नंबर कब आएगा, तो बाबा कहते, अभी तो खुलानी मंतरन था ना, सब ठीक, अच्छी तरह से रह रहे हो, बेहद अनभव हो रहा है न, कि थोड़ी थोड़ी तकलीफ है, बजुर्ग लाइन में लगो तब ही खाना मिलेगा, तो बाबा कहते हैं, लाइन में लगने में थकावट नहीं होती, मज़ा हता है, इतना बड़ा परिवार कब मिलेगा, तो परिवार को देख कर हरशित होते हैं न, भक्ती मारक के मेले से तो अच्छा मेला है न, और दो दिन बढ़ा दें कि बस का खर्चा होगा, घर नहीं याद आएगा, नोकरी नहीं याद आएगी, ये भी कुछ नवीनता होनी चाहिए न, तो ये मेला भी एक नवीनता होई, नवीनता कनभव कर लिया, अभी फिर पुरानी बाते थोड़े ही होंगी, नई बाते होंगी न, नई बात पस पुरानी नई बात अच्छी लगती है न? अच्छा चारों और के सरव रुहानी प्योरिटी की परस्नेल्टी वाले विशेश आत्माओं को सदा आदी से अंत तक परस्नेल्टी की जलक दिखाने वाली स्रेश्ठा आत्माओं सदा पवित्रता, स्वच्ता, सत्यता के शक्ती से स्वको और विश्व को परिवर्तन करने वाले विश्व परिवर्तक आत्माओं सदा नमित भाव से सेवा धारी बन परत्यक्षफल अनुभव करने वाली अनुभवी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते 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 तो आगे बाबा ने दादियों से बात की बाबा कहते अच्छा रहा मेला कोई तकलीफ तो नहीं हुई न सब के शुब संकलब और उमंगुच सहा के संकलब से सफलता है ही है यह संगठन का संकलब ऐसे होता है जो असफलता को मिटा देता है जैसे किला होता है न तो किला कमजोर तब होता है जब एक भी इंट हिलती है और सब इंटे मजबूत हैं तो किला कभी हिल नहीं सकता विजे है तो बावा कहते ये भी संगठन से वो मंग उच्छाहा और स्रेष्ठ संकलप से सहयोग से सफलता हुई पड़ी है अच्छा लगा और समय प्रती समय और अनभव करते जाते हैं पहले क्वश्चन उठता था होगा लेकिन जो सोचो उसमें सफलता है ही तो सफलता मूरत का वर्दान संगठन की शक्ति को मिलता है बाप तादा सदा गुड मॉर्निंग गुड नाइट करते हैं अच्छा डबल विवेश उड़ रहा है ना अच्छा है ओम शांती आज का वर्दान है स्वराज्य अधिकारी बन करमेंद्रियों को ओर्डर परमांच लाने वाले अकाल तक्त सो दिल तखत नशीन भव मैं अकाल तखत नशीन आत्मा हूं अर्थात स्वराज्य अधिकारी राजा हूं जैसे राजा जब तक्त पर बैठता है तो सब करमचारी और परमान चलते हैं तो बाबा कहते ऐसे तक्त नशीन बनने से ये करमेंद्रियां स्वता और पर चलती है जो अकाल तक्त नशीन रहते हैं उनके लिए बाप का दिल तक्त है ही क्योंकि आत्मा समझने से बाप ही याद आता है फिर ना देहे है, ना देहे के संबंध है, ना पदार्थ है एक बाप ही संसार है इसलिए अकाल तखत नशीन बाप के दिल तखत नशीन स्वता बनते है और आज का स्लोगन है, निर्णे करने, परखने और ग्रेहन करने की शक्ती को धारण करना ही होली हंस बना है निर्णे करने, परखने और ग्रेहन करने की शक्ती को धारण करना ही होली हंस बनना है तो ये आज हैं तेरा अगस्त के अवेक बापतादा के महावाक्य ओम शान्ति